Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Bharti Airtel की, जिन्होंने अपने जो minimum monthly recharge plan के Prices हैं इसको दो circles यानी कि Haryana और Odisha में सत्तावन परसेंट तक बढ़ा दिया है। और अगर इनका ये ट्रायल सक्सेसफुल रहा तो बहुत ही जल्दी ये जो Prices हैं पूरे भारत में बढ़ाए जाएंगे। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या करंट प्राइस पे आपको Bharti Airtel का शेयर लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई Airtel करती क्या है, तो I am sure आप जानते होंगे Airtel भारत की एक दिग्गज टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है। अगर हम मोबाइल ऑपरेटर के हिसाब से बात करें तो इनके छत्तीस करोड़ से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं और भारत में दूसरे नंबर पे आती है। पहले नंबर पे आपको जियो दिखेगी, फिर Airtel, इसके अलावा आपको Vodafone और बीएसएनएल मोबाइल भी इस स्पेस में दिखेंगे। और अगर डायरेक्ट टू होम जो सर्विस प्रोवाइडर है उसकी लिस्ट बात की जाए तो उसमें भी Airtel जो डिजिटल टीवी है उसका जो मार्केट शेयर है दूसरे नंबर पे आता है, twenty six point two four percent का इनका मार्केट शेयर है। पहले नंबर पे आपको टाटा प्ले जो कि पहले टाटा स्काई होता था वो दिखाई देगा, फिर एयरटेल डिजिटल टीवी, उसके बाद आपको डिश टीवी, सन डायरेक्ट और डीडी फ्री जो डिश है वो दिखाई देंगे। फिक्स्ड लाइन ऑपरेटर की बात करें यानी कि जो फिक्स्ड लाइन फोन लाइन होती है उसमें भी आज की डेट में जो Airtel है तीसरे नंबर पे आता है सब्सक्राइबर के मामले में, इनके लगभग बासठ लाख सब्सक्राइबर हैं। यहाँ पे भी पहले नंबर पे आपको जियो दिखाई देगा, फिर बीएसएनएल, उसके बाद आपको Airtel, फिर आपको एमटीएनएल, टाटा टेली सर्विसेज और Vodafone वगैरह दिखाई देंगे। और ब्रॉड ब्रॉडबैंड की अगर यानी कि जो फाइबर से ब्रॉडबैंड प्रोवाइड किया जाता है, वायर्ड ब्रॉडबैंड, उसकी अगर बात की जाए उसमें भी Airtel दूसरे नंबर पे आता है नंबर ऑफ सब्सक्राइबर के हिसाब से। इनके लगभग इक्यावन लाख तीस हजार सब्सक्राइबर हैं। पहले नंबर पे यहाँ पे आपको Reliance Jio दिखाई देखे, देगा पैंसठ लाख साठ हजार सब्सक्राइबर के साथ। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की तो Bharti Airtel ने जो अपना जो minimum recharge होता है अट्ठाईस दिन का, आ, उसके जो Prices हैं उसको सत्तावन परसेंट ऑलमोस्ट बढ़ा दिया है। और अब जो नए Prices हैं वो एक सौ पचपन रुपए होंगे। हालांकि जो ये Prices हैं ये सिर्फ दो circles में बढ़ाए गए हैं, Haryana और Odisha. आप देख सकते हैं टोटल बाईस circles में जो टेलीकॉम सेक्टर है उसको डिवाइड किया गया है, उसमें आपको ये बाईस सेक्टर दिखेंगे। इसमें से जो सिर्फ Haryana टेलीकॉम सर्कल है और जो Odisha का टेलीकॉम सर्कल है इसमें ये Prices को बढ़ाया गया है। तो कंपनी ने इन दो circles के लिए जो इनका minimum recharge plan था निन्यानवे रुपए का, जिसमें कि ये दो सौ megabyte का डेटा प्रोवाइड करते थे, इसके अलावा निन्यानवे रुपए का टॉक टाइम आता था, जिसके बाद दो रुपए पचास पैसे पर सेकंड का इसमें टॉक टाइम का चार्ज होता था। तो इस प्लान को अब इन्होंने स्टॉप कर दिया है Haryana और Odisha में। और अब जो नया इनका प्लान है इन दो एरियाज के लिए वो एक सौ पचपन रुपए का है, जिसमें कि ये unlimited calling देंगे, एक जीबी का डेटा देंगे और तीन सौ SMSes आपको फ्री मिलेंगे।
और सोर्सेज ने ये बताया है कि भाई अगर ये कंपनी का जो ये ट्रायल है सक्सेसफुल होता है, यानी कि वो बहुत ज्यादा सब्सक्राइबर लूज नहीं करते हैं, तो ये प्लान वो पूरे India में बहुत ही जल्दी रोल आउट कर देंगे। यानी कि पूरे India में आपको जो मिनिमम एक सौ पचपन रुपए का जो प्लान होगा 28 दिन का, वो आपको मिलेगा। और ये भी उम्मीद की जा रही है कि जो अ, 28 दिन के जितने भी प्लान है उसमें एक सौ पचपन रुपए से कम, मिनिमम तो यहाँ पे निन्यानवे रुपए था अभी तक, लेकिन निन्यानवे से एक सौ पचपन के बीच में भी जितने प्लान थे उन सबको भी समाप्त कर दिया जाएगा। तो कोई यूजर अगर ऐसा है जो कि सिर्फ एसएमएस सर्विस यूज करता है, उसके लिए अपना मंथली जो फोन है रिचार्ज कराता है, उनको कम से कम अब एक सौ पचपन रुपए का रिचार्ज कराना पड़ेगा। और अब अगर बात की जाए कि भाई जो ब्रोकरेज हाउसेज हैं वो इस मूव को कैसे ले रहे हैं कि इसका जो शेयर प्राइस है Bharti Airtel का उस पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, तो इससे पहले भी Airtel ने सेम एक्सरसाइज की थी मार्केट टेस्टिंग के लिए, जबकि इन्होंने जो अपना मिनिमम रिचार्ज प्राइस पहले 79 होता था उसको कुछ सेलेक्ट circles में 99 कर दिया था। ये मूव 2021 में किया गया था और इस तरह से अब दोबारा से ये लीड ले रहे हैं। सबसे पहले यही अपने Prices बढ़ाते हैं, फिर इसको फॉलो करते हुए Reliance Jio और Vodafone भी अपने Prices बढ़ाते हैं। तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटी जो कि ब्रोकरेज फर्म है, उनका कहना है कि ये जो मूव है Airtel कर रहा है अपने जो लेस इंपॉर्टेंट सर्कल हैं, जैसे कि Haryana बी सर्कल में आता है, ये जो सर्कल का नेमिंग है ये पॉपुलेशन डेंसिटी के हिसाब से दी जाती है। ऐसे ही Odisha जो सी सर्कल है यहाँ पे ये कर रहा है। और ये जो प्लान है नॉर्मली जो टू जी कस्टमर्स हैं वो ज्यादातर इसको रिचार्ज कराते हैं, इससे इनको जो फोर जी कस्टमर है उनके ऊपर कोई खास इंपैक्ट नहीं होने वाला है। तो ये देखना चाहते हैं कि इसका रिएक्शन कैसे होता है, कहीं ऐसा ना हो कि सारे सब्सक्राइबर ही जियो या Vodafone पे मूव हो जाएं। तो अगर इनके मोटा मोटी सब्सक्राइबर काउंट कम नहीं होता तो ऐसा बताया जा रहा है कि ये जो रोल आउट है ये पूरे India में कर देंगे। और इन ए वे ब्रोकरेज हाउस का मानना है कि भाई रादर देन बार बार छोटे छोटे प्राइस बढ़ाने से अच्छा है कि एक ही बारी में बड़ा प्राइस बढ़ा दो ताकि जो कस्टमर है उसको ऑब्जॉर्ब कर ले, कोई इन्फ्लेशन पे उनको फर्क ना पड़े। तो ये एक उस तरह से एक अच्छा मूव हो सकता है। और जो इनकी कंपटीशन है यानी कि जियो और Vodafone, वो भी मार्केट सिनेरियो को देखते हुए और Bharti Airtel के रिस्पॉन्स को देखते हुए ये Prices बढ़ाएंगे ही। तो लॉन्ग टर्म में Bharti Airtel को इसका नुकसान नहीं होगा क्योंकि सभी के Prices बढ़ जाएंगे, बट इनिशियल रिस्क इन्होंने लिया है। हालांकि इस टैरिफ हाइक से इनकी रेवेन्यू बढ़ेगा, ओवरऑल प्रॉफिट बढ़ेगा, मार्जिन बढ़ेंगे। तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने जो इसका टारगेट है 875 से बढ़ा करके 970 रुपए कर दिया है। और अब अगर बात की जाए कि क्या करंट प्राइस पे हमें Bharti Airtel का शेयर लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर हम इसकी पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो तीन साल में ये 106% की रिटर्न दे चुका है। पिछले एक साल में भी इनकी लगभग 15% की रिटर्न है, एक जनवरी के बाद 25% की रिटर्न है। तो यानी कि पिछले काफी अच्छे समय से इसने काफी अच्छी रिटर्न दी है। लेटली 2021 में काफी अच्छे से चला था इनका शेयर।
और अगर हम ब्रोकरेज हाउस फर्म की बात करें तो वो नौ सौ तीस रुपए से लेकर के एक हज़ार अट्ठावन का टारगेट बताते हैं, तो ऑन एन एवरेज हजार रुपए के आसपास का वो टारगेट देखते हैं। और अगर टिकर टेप के प्रेडिक्टिव एनालिसिस को देखा जाए तो वो इसका एवरेज प्राइस नौ सौ रुपए बताता है, हायर साइड पे एक हजार तीस रुपए और लोअर साइड पे सात सौ तीस के आसपास। तो जो आज की क्लोजिंग हुई है या जो आज का प्राइस है वो लगभग आठ सौ इक्यावन, आठ सौ बावन के आसपास है। तो उस हिसाब से तो ये अपने जो एवरेज टारगेट प्राइस है उससे नीचे पे अवेलेबल है, तो वैल्यूएशन अट्रैक्टिव लगता है। हालाँकि पीई और PB on the higher side है, लेकिन अगर आप Vodafone को देखेंगे तो वो लॉस मेकिंग कंपनी है, लगातार उनके सब्सक्राइबर कम हो रहे हैं। और रिलायंस में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं कि भाई आप टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में एक्सपोजर लेना चाहते हैं तो आप ऑयल एंड गैस या जो दूसरे रिटेल बिजनेस है उसका भी एक्सपोजर लेना होता है। तो अगर आपको सिर्फ टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में एक्सपोजर चाहिए तो Bharti Airtel आपके लिए बेस्ट चॉइस है। और ये शेयर जैसे कि कंपनी प्रॉफिटेबल है और जिस तरह से प्राइस बढ़ा रहे हैं और इस स्पेस में इनके कस्टमर लूज नहीं हो रहे, रादर ये बढ़ रहे हैं, तो आने वाले टाइम में अच्छा कर सकता है। तो अगर आपको इस सेक्टर में भरोसा है तो करंट प्राइस या किसी भी गिरावट पे आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए ले सकते हैं। हालाँकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूँगा कि जो भी व्यूज हैं वो मेरे पर्सनल हैं। अगर आप किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च के बेसिस पे ही कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.